Hello dear students, I am Rupali ma'am, computer trainer. Welcome to my YouTube channel New Arban computer classes. अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, जिससे आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होती रहे और उनका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। और अपने फ्रेंड के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। तो आइए स्टूडेंट्स, आज की क्लास, वीडियो क्लास में हम बात कर लेते हैं व्हाट इज़ paint. Paint क्या है, पेंट को कैसे चलाना है हमें। तो आइए स्टूडेंट्स देखते हैं। पेंट से आप डेफिनेटली समझ रहे होंगे कि हमें इसमें ड्राइंग करनी है, ठीक है। तो हम सबसे पहले इसमें कोई ड्राइंग कर लेंगे, कोई सी अच्छी सी इमेज बना लेंगे, उसको हम उस कलर करेंगे, उसमें आराम से अपने अच्छा सा सुंदर सा कलर करके उसको हम सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद उसको हम डेस्कटॉप पर लगाएंगे। डेस्कटॉप पर लगा के उसको, उसके बाद हम कोई भी फ़ोटो को यहाँ से स्कैन करके ले सकते हैं, ईमेल में भी सेंड कर सकते हैं। और इसका फाइल एक्सटेंशन नेम होता है बी एम पी और इसकी रन कमांड होती है mspaint। ठीक है स्टूडेंट्स, तो फिर आज हम पेंट के चार तरीके ऑन करने के लिए कौन से हैं वो देखते हैं हम। इसके चार तरीके होते हैं ऑन करने के, बिल्कुल सिंपल हैं। तो फर्स्ट तरीका हमारा आता है window plus R. Window R को मैंने प्रेस किया है यहाँ पर। इसकी रन कमांड होती है M S paint, M S P A I N T. तो ये नीचे आ रहा है, ठीक है। इसको मैंने डाउन की से नीचे लिया है और एंटर को प्रेस किया है। यहाँ पे mspaint ओपन होकर आ गया। इसको मैंने अल्ट एफ फोर से क्लोज कर दिया है, ठीक है। फिर आता है हमारा यहाँ पे, जैसे कि आ, स्टार्ट पे जाएंगे हम, ऑल प्रोग्राम पे क्लिक किया है मैंने, एसेसरीज और फिर पेंट ओपन हो गया। इसको मैंने यहाँ से फिर क्लोज कर दिया, ठीक है। फिर आता है हमारा थर्ड स्टेप है, देखो स्टार्ट पे फिर गए हम, यहाँ पे लिख रहा है सर्च प्रोग्राम एनी फाइल, यहाँ मैंने पेंट को सर्च कर लिया, ठीक है, ऊपर आ गया। इसको मैंने यहाँ से एंटर प्रेस किया, ओपन हो गया। फिर मैंने इसको यहाँ से क्लोज कर दिया। फोर्थ है आपका right click, new bitmap image पर मैंने क्लिक किया, ठीक है। ये फोल्डर आ गया पेंट का, राइट क्लिक किया मैंने यहाँ पे, ओपन विद और पेंट, ठीक है। इसको मैंने यहाँ से मैक्सिमाइज कर लिया। तो स्टूडेंट्स ये आपका पेंट का स्ट्रक्चर ओपन होकर आ गया है, ठीक है। अब हम इसको देखते हैं स्ट्रक्चर में क्या क्या है। देखो सबसे ऊपर वाली लाइन जो दिख रही है आपको, ये हमारी ब्लू वाली ये लाइन हमारी कहलाती है टाइटल बार कहलाती है ये लाइन हमारी, ठीक है। इस टाइटल बार में हमारे तीन ऑप्शन होते हैं, नंबर एक क्लोज, नंबर दो होता है रिस्टोर डाउन, नंबर तीन मिनिमाइज, ठीक है। यहाँ पे रिस्टोर डाउन को कर देंगे तो देखो ये हाफ स्क्रीन पर आ जाएगा और इसको हम फिर यहाँ से मैक्सिमाइज कर देंगे, ठीक है। अब टाइटल बार में हमारा ये जो यहाँ पे निप दे रखी है इसे बोलते हैं customise quick access tool bar, ठीक है। और अगर मैंने इस पर क्लिक किया है, यहाँ पे मिनिमाइज द रिबन, रिबन को मिनिमाइज हो जाता है यहाँ से, ठीक है। अब रिबन को वापस करना है, रिबन जिससे हमारा बार बार भागता है, बार बार हम कुछ बना इमेज बनाते हैं तो, ठीक है। इसको फिर मैंने यहाँ से मैक्सिमाइज करके ये रिबन इस टाइप से आ जाता है। फिर है आपका यहाँ पे न्यू बिटमैप इमेज लिख रहा है, इसका मतलब है मैंने अभी अपनी फाइल को कोई नेम नहीं दिया है। अगर हम फाइल का नाम दे के सेव कर देंगे तो यहाँ पे नाम आएगा, जैसे राम के नाम से फाइल सेव की तो राम यहाँ पे आ जाएगा। फिर यहाँ पे ये दे रखा है आपको पेंट का आइकन दे रखा है, इसका मतलब है हम प्रोग्राम जो है हमारा पेंट का प्रोग्राम ओपन हुआ है, इसे बोलते हैं हम कंट्रोल बार। टाइटल बार के जस्ट नीचे हमारे होते हैं होम व्यू, इसे हम बोलते हैं मेनू बार की। ये हमारी ओपन होती है अल्ट के साथ ओपन होती हैं, ठीक है। होम में अगर हम क्लिक है यहाँ पे इस टाइम होम में है तो होम में क्या है, ये पूरा रिबन होता है हमारा, ये क्या है हमारा रिबन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने क्लिक किया फाइल में, फाइल में क्या है न्यू, न्यू का मतलब होता है न्यू फाइल लेना कंट्रोल प्लस एन से, ठीक है। ओपन करना कंट्रोल प्लस ओ से, सेव की हुई फाइल को हम कंट्रोल ओ से ओपन कर सकते हैं। सेव फाइल को अगर सेव करना है तो कंट्रोल प्लस एस, ठीक है। सेव एस किसी फाइल को रीनेम करना, ठीक है। अभी कोई फाइल हमारे मोहन के नाम से सेव है तो उसको हम राम के नाम से सेव करेंगे सेव एस में जाकर। प्रिंट, प्रिंट निकलवाना है कंट्रोल प्लस पी से प्रिंट आउट निकलता है, ठीक है। फिर है आपका फ्रॉम स्कैनर और कैमरा, ठीक है। यहाँ से हम किसी फोटो को स्कैन कर सकते हैं। फिर है सेंड इन ए ईमेल और ईमेल में सेंड कर सकते हैं। फिर है सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड और बैकग्राउंड पर किसी भी इमेज को हम लगा सकते हैं डेस्कटॉप के। फिर होता है प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज में क्या होता है, देखो जो भी फाइल हमारे यहाँ पे ऑन होती है उसका नाम आता है। जैसे यहाँ पे इस टाइम आ रहा है न्यू बिटमैप इमेज, ठीक है। ऊपर आ रहा है न्यू बिटमैप इमेज में, न्यू बिटमैप इमेज अभी खुली हुई है, अभी मैंने कोई फाइल का नाम नहीं दिया है इसलिए इस टाइप से आ रही है ये, ठीक है। फिर आता है हमारा प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज में क्या है, प्रॉपर्टीज समझा दिया। अब आगे आता है आपका अबाउट पेंट। अबाउट पेंट में क्या होता है, देखो ये बता के देगा कि कौन सी विंडो का पार्ट है ये, तो ये विंडो सेवन का पार्ट होता है M S paint. M S paint window का पार्ट है।
और यहाँ पे इसने शो किया है कि ये विंडो सेवन का है ये पार्ट, ठीक है। फिर गए फ़ाइल में, फिर आता है आपका एक्सिट। एक्सिट का मतलब होता है प्रोग्राम से बाहर आना। व्यू, व्यू में क्या है आपका जूम इन। जूम इन का मतलब इसको जूम कर सकते हैं आप। देखो आप अगर जूम इन करेंगे तो देखो यहाँ पे ये शो हो रहा है 800 बार पे आपने जूम कर दिया है, ठीक है। जूम आउट, जूम आउट हो गया ये, ठीक है। यहाँ से मैंने जूम आउट कर दिया। 100% होगा तो 100% पे आ जाएगा ये, ठीक है। रूलर्स, रूलर जिस टाइप से हमारा पैमाना होता है, पैमाने में मीटर होते हैं हमारे, कि सॉरी सेंटीमीटर होते हैं, पाँच सेंटीमीटर की आठ सेंटीमीटर की लाइन होती है, इसी टाइप से हम पैमाने से नाप कर बना लेते हैं कोई भी इमेज। ग्रेड लाइन में क्या है, ग्रेड लाइन में ये जाल सा आ रहा है, देखो इसमें क्या होता है ग्रेड लाइन में जिस प्रकार से एक कपड़े को रेसे रेसे करके बनाया जाता है उसी प्रकार से एक चित्र को भी थोड़ा थोड़ा करके बनाया जाता है। इसमें स्टेटस बार क्या है, स्टेटस बार पर अगर आप क्लिक करेंगे तो स्टेटस बार शो नहीं होगा, अगर इस पर आप क्लिक करेंगे तो शो होने लगेगा, ठीक है। नीचे स्टेटस बार में देखो ये वाली लाइन आ रही है, ये बता के देता है आपका सौ परसेंट जूम है या जूम इन है या जूम आउट है, यहाँ से हम ये देखते हैं, ठीक है। फुल स्क्रीन, फुल स्क्रीन का मतलब होता है इस टाइप से आ जाएगा आपको फुल स्क्रीन में, फिर क्लिक कर देंगे तो अपनी जगह वापस आ जाएँगे। फिर आता है थंबनेल, अगर किसी पे थंबनेल बनाना नहीं आता है फोटोशॉप में तो हम ms paint में भी थंबनेल बना सकते हैं, ठीक है। इसको आप यहाँ से रूलर्स को हटा दीजिए, हमें नहीं लगाना, ग्रेड लाइन भी नहीं लगानी हमें, ठीक है। आ जाइए आप होम पर। अब यहाँ पे समझते हैं, देखो क्लिप वर्ड क्या होता है। क्लिप वर्ड पेस्ट है, क्लिप वर्ड में कट है, कॉपी है। कोई भी इमेज बना लीजिए आप यहाँ से। यहाँ से मैंने कोई इमेज बना ली है, इस इमेज को मैंने कॉपी करनी है मुझे एक और, तो सबसे पहले मुझे सिलेक्ट करना होगा। तो सिलेक्ट में हमारे रेक्टेंगुलर है, फ्री फ्रॉम है और सिलेक्ट ऑल। सिलेक्ट ऑल की और भी शॉर्टकट की है कंट्रोल ए, ठीक है। अभी तो मैंने सिलेक्ट कर लिया है इसको। सिलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ से कॉपी कर ली, पेस्ट कर लिया, आ गई, ठीक है। दूसरी इमेज आ गई। अब एक कोई सी पहली इमेज को आपको कट करना है, तो मैंने इसको यहाँ से पहले सिलेक्ट कर लिया, कट कर दिया, ठीक है। सिलेक्ट, कॉपी, कट, पेस्ट चारों समझ में आ गए होंगे। क्रॉप का मतलब होता है किसी भी फोटो को क्रॉप करना, ठीक है, या इमेज को क्रॉप करके हम ले सकते हैं। रीसाइज, जब हम फोटो स्कैन करते हैं तो वहाँ पे हमें रीसाइज देना होता है, साइज में वर्टिकल हॉरिजॉन्टल साइज देना होता है, तो हम यहाँ से साइज दे सकते हैं। रोटेट का मतलब होता है इमेज को कितने अंश पे घुमाना है आपको, 180 पे घुमाना है या 90 पे घुमाना है या फ्लिप वर्टिकल पे घुमाना है या फ्लिप हॉरिजॉन्टल पे घुमाना है। तो मैंने फ्लिप वर्टिकल पे घुमाया है, ठीक है।
अगर 180 पे घुमाना है या 90 पे तो 90 पे भी घुमा सकते हैं इसको हम, ठीक है? कंट्रोल जेड से वापस कर लो। फिर आता है आपका पेंसिल। पेंसिल का यूज़ देखो, पेंसिल भी चला सकते हैं। पेंसिल का साइज़ बड़ा करना है तो हमें यहाँ से पेंसिल का साइज़ भी बड़ा कर लेंगे, ठीक है? साइज़ में जाकर। बाल्टी है, बाल्टी से हम यहाँ पे कलर कर सकते हैं। कोई कलर ले लीजिए, मैंने स्टार में कलर फिल कर दिया। ए का मतलब होता है टेक्स्ट। टेक्स्ट में क्या है आपको यहाँ पे इसका नाम लिख सकते हैं, स्टार एस टी ए आर, ठीक है? स्टार में आपको बोल्ड करना है तो बोल्ड कर लीजिए, नहीं करना है तो फिर इस पर क्लिक कर लीजिए, आई इटैलिक कर लीजिए, अंडरलाइन कर लीजिए यहाँ से हम, और यहाँ से साइज़ भी दे सकते हैं, जो भी साइज़ आपको लेना है, ठीक है? और यहाँ से हम इसकी लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट की जो भी आप लिखेंगे। फिर आता है आपका रेजर। रेजर को हम रेजर करने मिटाने के काम में कर यूज़ करते हैं, ठीक है? कंट्रोल जेड से वापस कर लीजिए। फिर आता है आपका कलर पिकर। तो कलर पिकर का मतलब क्या है? सबसे पहले आप यहाँ ब्लैक कलर का यूज़ कर लीजिए और यहाँ से दो इमेज बना लीजिए। एक तो ये शेप ले लिए मैंने और एक शेप मैंने ये ले लिए, ठीक है? पहली शेप में मैंने कलर कर दिया यहाँ से बाल्टी से, रेड कलर मैंने ये किया है, ठीक है? अब मुझे यही वाला कलर इसी कलर में लेके, इसी शेप में लेके आना है, तो कैसे होगा? तो सबसे पहले मैंने कलर पिकर पे क्लिक किया है, फिर यहाँ पे क्लिक किया, ठीक है? बाल्टी का आ गई तुरंत और यहाँ पे मैंने कर दिया, यानी एक शेप का कलर दूसरी शेप में लेना, ये हमारा कहलाता है कलर पिकर। फिर आता है आपका जूम। देखो यहाँ पे क्या होगा, लेंस से देखो बड़े हो जाएँगे, यहाँ से हम इसको जूम करके देख सकते हैं लेंस के माध्यम से। फिर आता है आपके ब्रुश, ये सारे आपके ब्रुश दे रखे हैं, ठीक है? पानी वाले ब्रुश होंगे, वाटर कलर वाले, पतले वाले, निप वाले, या फिर यहाँ पे स्प्रे वाले ब्रुश, या फिर पेंसिल वाले ब्रुश, पेंसिल की जैसे चलती है, हल्की चलती है पेंसिल तो हल्की वाले आ गए यहाँ पे, ठीक है? ये आ गए आपके। यहाँ से हम कोई भी ब्रुश का यूज़ कर सकते हैं। फिर आती है हमारी यहाँ से थोड़ा सा ब्रुश चेंज कर लो पहले। फिर आती है हमारी शेप। शेप में आपको लाइन है, कर्व है, सर्किल है, रेक्टेंगुलर है, ट्रायंगल है, सारे एरो हैं, स्टार है, यहाँ से कोई भी शेप हम ले सकते हैं, ठीक है। फिर आता है आपका यहाँ से आउटलाइन। आउटलाइन का मतलब क्या होता है? आउटलाइन, अगर मैंने यहाँ से कोई शेप ले ली है स्टार, आउटलाइन का मतलब देखो, आउटलाइन अगर आपने ले ली यहाँ पे, कारोन ले ली, ये बन गया इस टाइप से। अगर आउटलाइन नहीं लेनी है तो कुछ नहीं बनेगा, ठीक है। अगर आउटलाइन आपको लेनी है, सॉलिड कलर वाली ले लिया आउटलाइन, तो बन के आ गया देखो स्टार, ठीक है। कंट्रोल जेड से इसको बैक कर लिया, फिर आता है आपका फिल। फिल में क्या है, देखो फिल को कैसे करेंगे। सबसे पहले आप दो कलर चॉइस कर लीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे एक रेड ले लिया है, एक यहाँ पे मैंने ग्रीन ले लिया, दो कलर मैंने सेलेक्ट कर लिए। इसके बाद हम कोई सी इमेज सेलेक्ट कर लेंगे, ये स्टार ले लिया, फिल पे गए, सॉलिड कलर, कार्योन मार्कर, ऑल कोई सा ले लीजिए। आप ऑल ले लिया हमने, अब बनाइए इसको, ठीक है, बन गया। अब इसको आप राइट क्लिक से बनाएंगे तो कलर चेंज हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। राइट क्लिक से, माउस की राइट क्लिक से कलर चेंज हो जाता है अपोजिट में। फिर आता है आपके साइज। साइज मैंने आपको बताया वन पी एक्स लेना है या टू पी एक्स या फाइव पी एक्स, जो भी आपको लाइन लेनी है, ठीक है। कलर फर्स्ट और कलर सेकंड में कलर हम चॉइस करते हैं। कलर दे रखे हैं आपको, यहाँ से कलर से हम कोई बाल्टी से कलर ले लेते हैं आराम से, ठीक है, और भर लेते हैं। फिर आता है आपका एडिट कलर। एडिट कलर का मतलब होता है अगर आपके पास कोई कलर नहीं है तो आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे मेरे पास यहाँ पे हल्का ग्रीन नहीं है तो मैंने यहाँ से हल्का ग्रीन पे क्लिक किया है और ओके कर लिया। बॉक्स में ये आ गया हल्का ग्रीन कलर, ठीक है। रिबन हो गया पूरा, समझ में आ गया होगा आपको रिबन। फिर आती है आपकी ये वाली लाइन, इस लाइन को हम बोलते हैं वर्टिकल स्क्रॉल बार। इस लाइन को बोलते हैं वर्टिकल स्क्रॉल बार। और इसके नीचे वाली लाइन को हम बोलते हैं हॉरिजेंटल स्क्रॉल बार, ठीक है। ये सारा एरिया आपका ड्राइंग के लिए होता है, यहाँ पे हम ड्राइंग करते हैं, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पे कोई और आपकी यहाँ पे कोई इमेज बना के सेव करके दिखाते हैं हम। इससे पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दूं। जैसे नंबर एक पॉइंट है आपका, रबड़ को छोटा या बड़ा करना होता है तो हम कंट्रोल प्लस और माइनस का यूज करते हैं। जैसे कर, मेरे, मुझे यहाँ पे रबड़ को बड़ा करना है तो कंट्रोल प्लस और छोटा करना है तो कंट्रोल माइनस। लाइन को सीधा खींचना है, लाइन को सीधा खींचना है तो शिफ्ट का यूज करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे लाइन पे क्लिक किया, अब लाइन सीधी खींचनी है मुझे तो शिफ्ट का यूज करना होगा मुझे। शिफ्ट दबा लिया, लाइन सीधी हो गई, ठीक है। फिर आता है आपका शिफ्ट आपको दबाना पड़ेगा, ठीक है। शिफ्ट अगर आप दबाएंगे नहीं जब तक लाइन सीधी नहीं खिंचेगी, ये खिंच गई सीधी लाइन, ठीक है। फिर आता है कि आपका new page control plus N से लेते हैं, open file control plus O से करते हैं, फाइल को सेव कंट्रोल प्लस एस से करते हैं, बैकग्राउंड लगाने के लिए फाइल मेनू और बैकग्राउंड पर जाकर ओके कर लेते हैं। फिर आता है आपको किसी पिक्चर को कॉपी करने के लिए सेलेक्ट को पिक्चर कॉपी पेस्ट, या इसकी शॉर्टकट की भी होती है आपकी। जैसे किसी पिक्चर को आपको बना के उसको कॉपी करनी है। तो पहले तो आप पिक्चर को सिलेक्ट कर लेंगे कंट्रोल ए से। कंट्रोल सी से आप कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल बी से आप पेस्ट कर लेंगे तो आपकी दूसरी कॉपी होकर आ जाएगी। किसी फ़ोटो को ओपन करना है तो paste from select photo okay. किसी फ़ोटो को ओपन करना है तो पेस्ट में जाएँगे, पेस्ट फ्रॉम में जाएँगे। यहाँ से कोई सी भी इमेज को ले लीजिए। देखो मैंने ये वाली ले ली हट, और इसको मैंने यहाँ से ओपन कर लिया। ठीक है, ये आ गई। कंट्रोल जेड से बैक किया। ठीक है, यहाँ से पेस्ट फ्रॉम में जाके हम कोई भी फ़ाइल पेस्ट फ्रॉम में गए और यहाँ से हम कोई सी भी इमेज को पकड़ ले ओपन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आपको समझ आया होगा। ठीक, आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। Thank you students.